सो गाइस आज की वीडियो काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग सी होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग अपने फोन को अपने एंडुआइट स्मार्ट फोन को किस तरह से एड़ फ्री कर सकते हैं जब भी आप किसी भी प्लेश्टोर से किसी भी फ्री एप्लिकेशन को अपने फोन में स्टोल करते हैं स्टोल करने के बाद ओपन करने के बाद आप उस एप्लिकेशन को जब यूज कर रहे होते हैं तो गाइस आपके फोन में उस एप्लिकेशन में दो मिनट या तीन मिनट य उपर ही क्लिक कर देते हैं तो इसे में कभी कभी क्या होता है कि आप लोग इस वेबसाइट को छोंके उस एड की वेबसाइट पर पहुंच आते हैं और ऐसे में आपको बहुत सारी दिक्कत होती है अगर आप इन सभी एड्स बगेरा को अपने फोन से रिमूब करना चाते हैं तो इसके लिए अपको इस वीडियो को कम्पलीट एंट तक लिखना होगा तो इस अब तो चली वीडियो को श्रू करते हैं तो इस अपने एंडवाई स्मार्टफोन में सभी एड्स बगेरा को रिमूब करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फोन में फोन की सेटिंग को उपन कर लेना जैसे ही आप अपने फोन की सेटिंग को ऊपन करते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर क्रिक करना है वाद आपको यहाँ पर यहाँ पर पर टाइप करना है वाइस जैसे ही आप इतना टाइप करके अपने फोन में save करते हैं तो वाइस आपके फोन में जो भी एड्स वगेरा आ रहे होते हैं तो वाइस आपके फोन में सारे एड्स close हो जाएंगे वाइस यह सब check करने के लिए हम पहुँच जाते हैं अपने phone की किसी भी browser में और किसी भी website को open करके check करते हैं तो guys यहाँ पर हम मैंने एक website को open किया तो guys आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर जो भी article लिखे गया है बही सिर्फ show हो रहे हैं और guys यहाँ पर aids आने चाहिए वहाँ पर aids नहीं आ रहे हैं तो guys इसका मतलब है कि आपके phone से सारे aids remove हो चुके हैं तो guys इस तरह से आप लोग अपने phone में किसी भी application से या किसी भी website से सारे aids को close कर सकते हैं तो है ना यह interesting से video तो guys अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो video को like जरूर करें